कक्षा बारहवीं में पढ़ने वाली एक लड़की जो कि उत्तर प्रदेश के ज़िला मुरादाबाद का एक थाना लगता है कुंदरकी, इसी का एक गांव है, उस गांव की रहने वाली थी। 18 मार्च 2022 की मैं बात कर रहा हूँ। होली का त्यौहार था। होली का पर्व मनाने के बाद जैसे ही ये लड़की नहाने के लिए अपने घर पहुँचती है, उसी समय जब ये नहा रही थी कुछ बदमाश घुस आते हैं। वो बदमाश पहले तो इस लड़की का वीडियो बनाते हैं, साथ ही कुछ फोटोग्राफ्स भी खींच लेते हैं। जब लड़की उनका विरोध करती है तो ये बदमाश उसके साथ अश्लीलतापूर्ण हरकत करते हैं। साथ ही उस लड़की को धमकाते हुए कहते हैं कि इसके बारे में अगर किसी को कुछ बताया तो ये फोटो और वीडियो हम सोशल मीडिया पर वायरल कर देंगे। लड़की हैरान परेशान हो जाती हैं। पहले तो किसी को कुछ नहीं बताती हैं, लेकिन बाद में हिम्मत करके वो अपने पिता को पूरी बात बताती हैं। लड़की के पिता को जब इस घटना के बारे में पता चलता है तो लड़की का पिता अपनी बेटी को लेकर नज़दीकी पुलिस स्टेशन पहुंच जाता है। नज़दीकी पुलिस स्टेशन जाने के बाद उन बदमाशों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई जाती है। साथ ही एफआईआर दर्ज करने वाले दरोगा का नाम होता है ललित चौधरी। ललित चौधरी जो कि महज शांति भंग की धारा में मामला दर्ज करता है और इस मामले को वहीं पर रफा दफा कर देता है। आगे चलकर इस मामले में कोई कार्रवाई नहीं होती है। जब इस मामले में कोई कार्रवाई नहीं होती है तो सुनाई में आता है कि वो जो लड़की थी उस लड़की ने आगे चलकर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली, लेकिन जो दरोगा था इसके जीवन पर कोई असर नहीं पड़ा, इसके जीवन पर कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ा, इसने इस बात से कोई सबक नहीं सीखा। आगे चलकर इसी दरोगा ने एक ऐसी घटना को अंजाम दिया जिस घटना के चलते आज उत्तर प्रदेश पुलिस का चाहे कांस्टेबल हो चाहे बड़ा अधिकारी, हर एक पुलिस वाला इसके ऊपर थूथू कर रहा है और अपना मुंह छुपाने के लिए मुरादाबाद से पीलीभीत भाग गया है। आज की जो कहानी है ये कहानी इसी दरोगा की कहानी है। आखिरकार इसने किस घटना को अंजाम दिया, किस प्रकार अंजाम दिया और ऐसी क्या बात थी जिसके चलते हर एक पुलिस वाला इसके ऊपर थूथू कर रहा है, सब कुछ इस वीडियो में जानेंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार, मेरा नाम है संजय। आज जो मैं आपको सच्ची घटना सुनाने जा रहा हूँ ये सच्ची घटना है उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश का ज़िला लगता है अमरोहा। तीन जनवरी 2024 की मैं बात कर रहा हूँ। एक महिला कांस्टेबल एसपी साहब से मिलने के लिए आती हैं। महिला को अंदर बुलाया जाता है। महिला अपने साथ घटी घटना के बारे में एसपी साहब को बताती हैं। जब एसपी साहब उसकी पूरी बात सुनते हैं तो एसपी साहब भी हैरान और परेशान हो जाते हैं। दरअसल महिला कांस्टेबल बताती हैं कि मुरादाबाद का ही एक मजोरा थाना लगता है हाईवे के पास वाला, वहाँ हेल्प डेस्क पर इस महिला की ड्यूटी लगी हुई थी। रात का समय था, तभी एक दरोगा की एंट्री होती है जिनका नाम होता है ललित चौधरी। वो महिला दिखने में खूबसूरत थी। महिला को देखने के बाद वो उससे बातचीत करते हैं। जब बातचीत करते हैं तो महिला से पूछते हैं कि तुम कहाँ की रहने वाली हो। महिला बताती हैं कि अलीगढ़ के पास ही एक गांव है, उस गांव की मैं रहने वाली हूँ। इस बात को सुनते ही दरोगा मुस्कुराने लगता है। महिला पूछती है कि सर ऐसी क्या बात है जिसके चलते आप मुस्कुरा रहे हैं। दरोगा बताता है कि तुम्हारा जो गांव है वो तो मेरा ननिहाल है। महिला पूछती है कि सर आप कहाँ के रहने वाले हैं। दरोगा बताता है कि आपके बगल वाला जो जिला है यानी बुलंदशहर, मैं वहाँ का रहने वाला हूँ और मेरी जो माँ है उसका गांव वही है जो तुम्हारा गांव है, यानी अलीगढ़ के पास वाला जो तुम गांव बता रही हो वो मेरी माँ का गांव है।
जब वो इस तरह की बातें करता है तो जो महिला थी उसे ऐसा लग रहा था कि मानो कोई परिचित, कोई अपना उसे मिल गया हो। दोनों के बीच बातचीत होती है, बातचीत आगे बढ़ती है। उसी बीच वो महिला कांस्टेबल को पूछता है कि ड्यूटी के बाद तुम कैसे जाओगी? वो बताती है कि मैं टेंपू से जाऊंगी। दरोगा उसे कहता है कि ड्यूटी के बाद तुम मेरे साथ चलना, मैं गाड़ी लेकर आया हूँ। महिला हाँ कर देती है। जैसे ही ड्यूटी से फ्री होती है तो वो दरोगा के साथ चली जाती है, क्योंकि वो जान पहचान वाला था, अपना उसे लग रहा था, इसलिए महिला उसके साथ जाने से मना नहीं करती है। बीच रास्ते में दोनों के बीच और भी बातचीत होती है, नंबर एक्सचेंज होते हैं। अब आए दिन दरोगा जब भी समय मिलता तो उस महिला से बातचीत किया करता, वो महिला भी उससे बातचीत किया करती। अब धीरे धीरे कर कर दोनों की नज़दीकियाँ बढ़ने लगती हैं। एक दिन ऐसा आता है कि वो जो दरोगा था वो दरोगा उस महिला को लेकर अपने घर पहुंचता है, जहां उसने रूम वगैरह लिया हुआ था, घर लिया हुआ था, वहां पहुंचता है। जब उसके घर पर कोई मौजूद नहीं था तभी वो उस महिला के साथ शारीरिक संबंध बनाता है। महिला का कहना था कि उसने उसका विरोध भी किया, लेकिन उसने दावा किया कि वो आगे चलकर अगर कुछ भी होता है तो उस महिला से शादी करेगा। अब धीरे धीरे कर कर समय गुजरता है और समय के साथ ही वो महिला प्रेग्नेंट हो जाती है। जब वो प्रेग्नेंट होती है तो वो दरोगा को पूरी बात बताती है। दरोगा कहता है कि अभी तो फिलहाल उचित समय नहीं आया है, तुम जैसे तैसे कर कर कुछ दवाई गोली करके तुम गर्भपता गर्भपात कर लो और इस गर्भ को यहीं पर ख़त्म कर लो। महिला उसकी बातों में आ जाती हैं। उस समय तो वो दवाई वगैरह खाकर उस गर्भ को वहीं पर ख़त्म कर लेती हैं, लेकिन आगे चलकर फिर जब वो सामान्य ज़िंदगी जीने लगते हैं, फिर दोनों के बीच नज़दीकियाँ बढ़ती हैं, तो फिर से वो महिला गर्भवती हो जाती हैं। जब महिला दूसरी बार गर्भवती होती हैं तो जब दूसरी बार गर्भवती होती हैं तो वो दरोगा को पूरी बात बताती हैं। दरोगा फिर वही बात कहता है कि तुम जैसे तैसे करके अभी तो इस गर्भ को गिरा लो, आगे चलकर मैं तुमसे शादी करूंगा। महिला फिर से गर्भ गिरा लेती है, लेकिन अब जो महिला थी वो परेशान हो चुकी थी। आगे चलकर अब धीरे धीरे करकर जब समय गुजरता है तो एक दिन ऐसा आता है कि जो वो दरोगा होता है उसका फ़ोन उस महिला कांस्टेबल के पास छूट जाता है। जब फ़ोन छूट जाता है तो उस पर कॉल आता है। अब कॉल आता है तो दूसरी तरफ एक महिला होती है जो कि दावा कर रही थी कि वो उस दरोगा की पत्नी है। अब ये बात सुनते ही महिला हैरान परेशान हो जाती हैं। जो महिला कांस्टेबल थी वो अपने साथ घटी घटना के बारे में बताती हैं। वो बताती हैं कि किस प्रकार से इस दरोगा ने बिना बताए कि वो शादीशुदा है, इस बात को छुपाते हुए इसने मेरे शरीर के साथ खेला है, साथ ही मेरा शारीरिक शोषण किया है और कई दिनों से या कई महीनों से ये मेरे साथ इस तरह की गंदी और घिनौनी हरकतें करता आ रहा है। वो हर एक बात बारीकी से समझाने की कोशिश करता है, लेकिन दूसरी तरफ जो महिला थी वो इस बात को समझने पर राज़ी नहीं थी। वो उल्टा उसी महिला कांस्टेबल को डांटती हैं। अब जब महिला कांस्टेबल दरोगा से बात करती हैं तो दरोगा भी महिला को डांटता है और जैसे तैसे कर कर उस समय उसे चुप करवा देता है। साथ ही महिला जो थी वो परेशान हो जाती हैं और वो उस दरोगा को कहती हैं कि जब तुम शादीशुदा हो तो तुम अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जियो, मुझे भी अपनी ज़िंदगी जीने दो। ये बात कहकर वो अपने गांव चली जाती हैं और गांव जाने के बाद अपने घर वालों से बातचीत करती हैं और उसके घर वाले उसकी सगाई फिक्स कर देते हैं। जब महिला की सगाई फिक्स हो जाती है तो वापस जब वो ड्यूटी पर लौट कर आती हैं और दरोगा को जब इस बात की भनक पड़ती है, जब उसे पता चलता है तो वो उस महिला कांस्टेबल के पास पहुंचता है और उसके साथ मारपीट करता है। उसे कहता है कि बिना मर्जी के, बिना मेरे से पूछे तुमने सगाई कैसे कर ली। महिला कहती है कि तुम शादीशुदा हो, तुम अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जियो।
मेरे साथ अब किसी भी प्रकार का कोई रिश्ता तुम्हारा नहीं है। लेकिन जो दरोगा था वो कहता है कि अगर तुम मुझे एक बार बताती तो शायद मैं तुमसे शादी करता, लेकिन तुमने मेरे से बिना बताए कैसे सगाई कर ली। जब महिला से वो इस तरह की बातें करता है तो महिला थोड़ी हैरान परेशान हो जाती हैं, सोचने लगती हैं कि ये शादीशुदा है। तो दरोगा कहता है कि ऐसी कोई बात नहीं है, अगर तुम चाहती तो मैं तुमसे शादी कर लेता। महिला को जैसे तैसे कर कर वो अपनी बातों में बहला लेता है, फुसला लेता है और वो फिर से दोनों एक दूसरे के साथ शारीरिक संबंध बनाते हैं। लेकिन महिला परेशान हो जाती है। अब उसका जो दिमाग था वो गवाही नहीं दे रहा था। वो महिला वहाँ से अपना ट्रांसफ़र, यानी जो मुरादाबाद था, मुरादाबाद से अपना ट्रांसफ़र करा लेती हैं अमरोहा, अमरोहा अपना ट्रांसफ़र करवा लेती हैं और वहाँ जाने के बाद उस महिला को पता चलता है कि वो तीसरी बार गर्भवती हो चुकी हैं। जब तीसरी बार गर्भवती हो चुकी है, उसे पता चलता है तो वो दरोगा को पूरी बात बताती हैं। दरोगा फिर वही बात बताता है कि तुम फिलहाल तो जैसे तैसे करके गर्भ गिरा लो, आगे चलकर हम शादी करेंगे। लेकिन महिला थी कि अब जिद पर अड़ गई थी। उसने कहा कि मैं अब गर्भ नहीं गिराने वाली हूँ, गर्भपात नहीं करने वाली हूँ, तुम्हें मुझसे शादी करनी होगी। जब वो जिद पर अड़ जाती हैं तो दरोगा उसे धमकाते हुए कहता है कि तुमने अगर ऐसा नहीं किया तो तुम्हारे जो फोटो और वीडियो जो मेरे पास है वो फोटो और वीडियो मैं सोशल मीडिया पर वायरल कर दूंगा, जिससे तुम्हारी खूब बदनामी होगी, तुम कहीं पर मुंह दिखाने लायक नहीं बचोगी। जब वो इस तरह की बातें करता है, साथ ही जब जहां उसकी ड्यूटी लगी हुई थी अमरोहा, दरोगा वहां पहुंचता है और उस महिला कांस्टेबल के साथ मारपीट भी करता है। अब महिला परेशान हो जाती है, वो करे तो क्या करे, उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तभी वो अपने साथी साथियों से बात करती हैं, जो भी उत्तर प्रदेश पुलिस में कांस्टेबल थे उनसे बातचीत करती हैं। जो उसके साथी हैं, उसके साथी उस आ, महिला को कहते हैं कि जो अमरोहा है वहाँ के जो एसपी हैं, जिनका नाम होता है कुंवर अनुपम सिंह, तुम उनसे एक बार बातचीत करो, उन्हें पूरी बात बताओ, हो सकता है कि वो तुम्हारी बात सुने, बहुत ही नेक दिल इंसान है, वो कुछ ना कुछ अच्छा सॉल्यूशन इस बात का जरूर निकालेंगे और इस दरोगा को कुछ ना कुछ सज़ा ज़रूर देंगे। जब वो इस तरह की बातें उसके साथी उसे बोल रहे थे तो महिला कहती हैं कि मैंने मुरादाबाद रहते हुए भी बड़े बड़े अधिकारियों से बातचीत की थी, लेकिन मुझे कोई कामयाबी इसमें नहीं मिली, किसी ने मेरी बात तक नहीं सुनी। लेकिन जो उसके साथी थे, उसके साथी उसे फोर्स करते हैं, थोड़ा दबाव डालते हैं कि तुम एक बार बात करके देखो। अब इसके बाद तीन जनवरी दो हज़ार चौबीस को वो महिला कांस्टेबल एसपी साहब के पास पहुंच जाती हैं और एसपी साहब के पास पहुंचने के बाद जब अपने साथ घटी घटना के बारे में वो एसपी साहब को बताती हैं तो एसपी साहब भी हैरान और परेशान हो जाते हैं। एसपी साहब पूरी बात सुनने के बाद महिला थाने में कॉल करते हैं और कहते हैं कि मैं एक महिला कांस्टेबल को भेज रहा हूं, उस महिला कांस्टेबल की एफआईआर दर्ज की जाए। महिला कांस्टेबल महिला थाने पहुंचती हैं। वहां जाने के बाद वो दरोगा और उसकी पत्नी और उसके भाई के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई जाती हैं। महिला कांस्टेबल आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर, तीन सौ तेईस, तीन सौ तेरह, पाँच सौ चार, पाँच सौ छः, साथ ही एससी एसटी एक्ट की धाराओं में मुकदमा दर्ज करवाती हैं तीनों के खिलाफ। और इस जांच को सौंप दिया जाता है एसपी की तरफ से। जो एसपी हैं कुंवर अनूप सिंह, उनकी तरफ से ये जांच सौंपी जाती है।
सीओ अंजलि कटारिया को। सीओ अंजलि कटारिया को जांच सौंप दी जाती है। अभी इस मामले की जांच यही कर रही है। आगे चलकर क्या होता है, कौन जांच में दोषी है और कितना दोषी है, तो जांच के बाद ही पता चल पाएगा। फिलहाल के लिए अभी इसमें जांच जारी है। आगे चलकर क्या होता है क्या नहीं होता है ये तो भविष्य के गर्भ में छिपा हुआ है। फिलहाल के लिए दोस्तों इस घटना के बारे में आपका क्या कहना है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही दोस्तों इस घटना को सुनाने का उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना या फिर किसी की बदनामी करना नहीं है। अभी तो आपको सतर्क और सावधान करना है। सतर्क रहें, सावधान रहें और क्राइम से हमेशा दूर रहें। और इसी तरह की सच्ची घटनाएं अगर आप सुनना पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर एक और सच्ची घटना के साथ में, सच्ची वारदात के साथ में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।